हलो ख्लास वेलकम बैक बच्चो तो मेरे प्यारे बच्चो जर्नल एंट्री लगबग लगबग फिनिस हो चुकी है आज बेटा दो इलस्प्रेशन है छोटे छोटे से एक तो वू कर लेते हैं बेटा और रिवीजन स्टार्ट कर देते हैं जर्नल एंट्री का एक से डेट क्लास में रिवीजन पर लगाऊंगा प्रोबैबली बेटा जो अगली क्लास होगी वो जनल इंट्री की लास क्लास होगी उसके बाद बेटा हम अकाउंटिंग फो जी एस्टी स्टार्ट करेंगे तो मेरे प्यारे बच्चों दो हमारे इलस्ट्रेशन रहते हैं जनल इंट्री का इलस्ट्रेशन नमबर 29 एंड इलस्ट्रेशन नमबर 30 तो बेटा ये दो इलस्ट्रेशन आज हम कर रहे हैं इलस्ट्रेशन नमबर 29 की पहले बात करूँगा और ऐसी चीचे बेटा मेरे को बहुत पसंद है पर narration दे रखी है कहीं पर amount दे रखी है कहीं पर बेटा debit side बता रखी है कहीं पर credit side बता रखी है याने कि कुछ incomplete information दे रखी है और आपको कहता है कि narration के basis पर general entry करो और मैं हमेशा एक बात बोलता हूं accounts is the subject of reading accounts is the subject of understanding अगर आप narration देखकर general entry नहीं बना पाए ना बेटा तो आपने सिर्फ रख्ता हमारा है आपने कुछ समझा नहीं है और बेटा accounts कोई रटने की चीज नहीं है इसमें हर चीज समझने वाली है तो मेरे ब्यारे बच्चों ऐसी कोई narration नहीं होगी जो आप मुझे दो और मैं journal entry ना बना पाऊ ठीक है ना और मैं ये भी आपसे भी सेम उमीद करता हूं कि मैं कोई narration आपको दू आप journal entry ना बना पाऊ तो देता है कहता है goods of list price 8000 purchase at 20% trade discount and 5% cash discount कहता है आपने 8000 रुपे की MRP की goods purchase करे लेकिन 20% trade discount है और 5% cash discount है मेरे ब्यारे बच्चों आपको पता है इसकी journal entry कैसे होगी ठीक है ना तो हम क्या कर सकते हैं बेटा अराम से जो भी इसने fill up करने को का है बेटा easily fill up कर लेंगे हम तो trade discount जो है बेटा वो सिर्फ और सिर्फ calculation के लिए use होती है लेकिन cash discount को हम books में दिखाते हैं तो कर लेंगे बेटा अभी करते हैं आगे बढ़ो second narration बढ़ो कहता है goods costing 15,000 soul data profit of one third on cost मेरे ब्यारे बच्चों 15,000 के goods one third का profit कमा कर बेच दिये याने की 20,000 में बेच दिये और बेटा goods का profit कभी भी recognize नहीं किया जाता बेटा एसेट बेचने पर profit loss होते हैं recognize करते हैं goods का profit losses recognize नहीं किया जाते हैं it is a simple sale transaction April 10, goods costing 4000 destroyed by fire बेटा 4000 के goods आग में जल गए loss by fire debit to purchases हजारों बार बात किया बेटा आगे बढ़ो April 16, plan purchase for 1 lakh and installation charges paid 2000 बेटा एक लाग का plan करीदा और installation charges 2000 रुपे दिये बेटा जब तक asset put to use नहीं हो जाती तब तक कि सारे खर्चे asset हैं बहुत बार बात हुई है आगे बढ़ो April 20, बाबू आपको कहता है bank account debit dash account debit to dash तो ठीक है बेटा और अगर मैं narration पढ़ो तो बोलता है बेटा 40 पैसा पर रुपी received from the state of Mohan on his insolvency कहता है Mohan की insolvency पे 40 पैसे मिले हैं उसकी property में से तो आपको पता है बेटा ऐसे cases में हम क्या करते हैं डेटर को बुक से पूरा खतम करते हैं जो आया वो debit कर दिया और जो नहीं मिला बेटा यहां losses का नाम होता है bad debt account तो कर लेंगे बेटा April 22 कहता है purchase of a computer for 30,000 and a electric fan for 10,000 मेरे प्यारे बच्चों 30,000 का computer खरीदा और 10,000 का electric fan खरीदा something which is mounted to the property is known as fixture something which is attached to a property is fixture तो electric fan है बेटा 10,000 रुपे के fixture को debit कर दो और बेटा computer खरीदा है यह लिखते हैं बेटा office equipment मैं तो computer ही लिख देता हूं बेटा तो computer account debit कर दो combo entry हो जाएगी बेटा बढ़ो आगे April 30 कहता है salary paid 40,000 and due 10,000 salary 40,000 की पे करी और due करी 10,000 और मुझे कहता है dash account debit to dash to dash that means मेरे को combine entry करनी है बेटा salary पे करने की भी और outstanding की भी तो मेरे प्यारे बच्चों कर दूँगा इसमें दिक्कत क्या है लो फटा फट से format बनाते हैं बाबो मैं काम करूँगा इस illustration में न मैं सोच रहा हूं मैं narration ना लिखो क्योंकि narration दी हुई है इनोंने बेटा आप same chip का ले न मैं format ready कर रहा हूं journal entry का मैं narration नहीं लिखोंगा मैं बिना narration के कर देता हूं बै लो बच्चों स्टार्ट करते हैं हम फटा फट से बेटा एपरिल थर्ड की transaction है 2017 बेटा कहता है goods of list price 8000 purchase है 20% trade discount and 5% cash discount चलो जी 8000 की MRP के goods करीदे 20% trade discount बेटा 20% of 8600 तो बेटा 20% trade discount है और कहता है बेटा 2% cash discount है मेरे प्यारे बच्चों इसने ये नहीं बताया कि कितना उधार और कितना नगद तो बेटा सारा ही नगद होगा परना ये बोलता जरूर बेटा कि कितना उधार है तो बेटा हमें क्या करना है 2% cash discount भी दिखाना है cash discount books में record होता है बस ये बाद ध्यानक लेना बेटा 2% नहीं सोरी 5% तो मेरे प्यारे बच्चों मैंने 5% calculate करा it is 320 और बेटा याने की payment कितनी की होगी आपने 6080 ये है बेटा cash discount तो बेटा goods purchase किया है trade discount है cash discount है हमारे लिए कोई नहीं बात नहीं बेटा goods purchase किया है purchases debit cash गया है बेटा आता है तो debit करता है जाता है तो credit करते है बेटा और बेटा discount आपको receive हुई है 320 की तो बेटा सब income credit होती है तो बेटा discount received account credit लो जी मेरे ब्यारे बच्चों narration मैं लिखनी रहा हूँ बेटा same book वाली चिपकार लेना बेटा total purchases कितनी की है trade discount कभी भी books में record नहीं होती MRP भी भूल जाओ बेटा purchases 6400 की है 320 का discount receive हुआ तो आपने cash कितना दिया बेटा 6080 लो प्यारे बच्चों पहली entry खतम आगे बढ़ो April 8 बेटा बोलता है goods costing 15,000 sold at a profit of one third बेटा 15,000 के goods है मुझे कहता है 33 1 by 3 में आपने बेच दिये बेटा मैंने आपको हर बार इसकी calculation करके दिखाई है तो बाबु यह 100 by 3% होता है which is equivalent to one third तो बेटा बाबु 15,000 रुपे के goods कहता है one third profit पर बेच दिये इसका one third बेटा 5,000 रुपे जाने की बेटा आपने goods कितने के बेच दिये 20,000 रुपे के goods बेच दिये और मेरे प्यारे बच्चों अगर मैंने 20,000 रुपे के goods बेच दिये तो क्या करूं profit कभी recognize नहीं करते purchase और sales पर तो entry क्या होगी बेचा cash account debit to sales account being goods sold कितने रुपे बेचा 20,000 चलो जी बढ़ो आगे बेचा transaction on April 10 10 April की transaction है बेचा कहता है goods costing 4000 destroyed by fire 4000 के goods आग लगकर नुकसान हो गया बेचा बाबु सारे नुकसान debit होते हैं nominal account का rule बोलता है loss by fire account debit बेचा credit किसको करूं बाबु goods आता है तो purchases debit यहाँ पर goods खतम हो रहे हैं बेचा तो purchases के impact को कम कर दो तू purchase account बाबु अरे यार मैं क्यों लिख रहा हूँ बाबु मैंने हाँ पर भी narration लिख दी मैं क्यों लिख रहा हूँ narration छोड़ दो बेचा narration narration book वाली चिपका लेना लो बेचा बढ़ते हैं आगे next transaction on April 16 बेटा सब concept किये हुए हैं आपने ये तो सर्फ एक kind of revision हो रहा है और कुछ नहीं कहता है एक लाग का plant खरीदा installation charges दिये 2000 रुपे बेटा जब तक asset put to use नहीं होती है तब तक sub asset है तो क्या होगा बेटा plant account debit to cash सारी asset debit होती है बेटा तो मैंने plant को debit कर दिया क्यों बेटा real account का rule बोलता है debit what comes in and credit what goes out तो मेरे प्यारे बच्चों ये दोनों ही asset है जो आ रहा है debit कर दिया जो जा रहा है credit कर दिया amounted to rupees 1,2000 एक लाग की plant नहीं है बेटा दो जार रुपे installation पे भी लगे है बेटा वो भी मेरी asset ही है आगे बढ़ो कहता है April 20 ये transaction बहुत मज़ेदार है बेटा कहता है बेटा April 20 को 40 पैसा पर रुपी received from the state of Mohan on his insolvency बेटा Mohan insolvent हो गया दिवालिया हो गया कंगाल हो गया कहता है उससे 40 पैसा मिले हैं मेरे ब्यारे बचो 40 पैसा मिले हैं तो जो आ रहा है वो तो debit करो और इन्होंने बेटा question में bank को dabit किया हुआ है यानि कि बेटा चेक आया होगा उससे simple सी बात है चेक आया होगा उससे question में इन्होंने bank को पहले से ही dabit कर रखा है बेटा और dabit कितने से कर रखा है बेटा यह figure मुझे दे रखे है three thousand बस बाकी कुछ question भी नहीं दिया, बाकी narration दी हुई है पेटा, Mohan insolvent हो गया, तो Mohan को तो आपने book से पूरा ही खतम किया होगा Mohan आपका debtor था, debit किया होगा, book से खतम करने के लिए credit कर दो, कर दिया credit मेरे प्यारे बच्चों जब उसने कुछी पैसा दिया, कहता है 40 पैसा दिया तो बेटा, बाकी बाकी सब losses और यहां loss का नाम क्या होता है बेटा back debt account debit, सारे losses debit होते हैं बेटा, यहां back debt account debit हो जाएगा अब काम की बाद बेटा, amount की बेटा, कहता है 40 पैसा इना rupee is realized that means 40 पैसे आया है बेटा, बाकी 60 पैसे डूब गए है तो बेटा, मैंने यह 60 पैसे अमाउंट दिखानी है, जो मेरी डूब गई, जो bet debt हो गए और यहां पर बेटा, पूरी 100 पैसे अमाउंट दिखानी है, कि मोहन से लेने कितने थे मुझे बेटा, 3000 की अमाउंट पता है, which is equivalent to 40% मुझे कितने पैसे मिले, बेटा, 3000 रुपे मिले हैं मोहन से और कहता है 40% पैसे दिये हैं, जब 40% पैसे दिये हैं and 40% is equivalent to 3000, तो क्या मैं 100% अमाउंट नहीं निकाल सकता निकाल लोगा, divide कर दो बेटा, 3000 रुपे मिले हैं, which is equivalent to 40% तो बेटा, 100% किसके बराबर होगा, ये लो 100% ऐसे निकाल लो 100% किसके बराबर होगा, 2, 5, 1500, जयाने की बेटा, लेने कितने दे बेटा लेने थे मोहन से 7,500, और मोहन ने दिये कितने बेटा, 40 पैसाईना रुपी बावो इसका 40% दिये, 3000 दिये, तो बेटा नहीं कितने दिये, 60% 60% of 7,500 is 4,500, तो बेटा सिर्फ calculation मुश्किल थी, journal entry तो बहुत ही असान तीक है लो प्यारे बच्चो, इतनी सारी journal entry मैंने कर दिया, लेकिन मैं बिना narration के कर रहा हूँ क्यूंकि question ने मुझे narration दी है, फटा फट से आगे बढ़ते हैं बेटा, और 10 मिनट में chapter को finish करते है और 10 मिनट में बेटा chapter बिल्कुल finish चलो जी, आगे बढ़ते हैं बेटा, बाबु आगे आपको बोलता है April 22, purchase of our computer for 30,000 and our electric fan for 10,000 लो बेटा, April 22, बाबु आपको कहता है, एक तो आपने खरीदा है computer और एक आपने खरीदा है electric fan और मेरे को बेटा question ने क्या करा credit करके बता दिया, पहले सही bank को 40,000 रुपे और एक credit debit करके दिखा दिया 30,000 को और एक 10,000 को that means question भी मुझसे चाता है कि मैं combo entry करूँ question ने का 30,000 का computer खरीदा, 10,000 का electric fan खरीदा और बेटा, ऐसे करके दिखा दिया, अगर मैं read कर पा रहा हूँ तो बेटा याने की check से खरीदा होगा, तभी तो बेटा credit कर रहा है तो bank account को खरीदा ही check से होगा, रही बाट debit किसको करना है, बेटा 30,000 का computer खरीदा ना तो 30,000 की amount के सामने लिख दो computer और बेटा 10,000 का आपने क्या खरीदा है बेटा, electric fan electric fan बेटा fixtures लिख दो, fixtures account debit लो बेटा, narration मैं लिखने रहा हूँ, question हमारा यहाँ पर एक entry का रह गया बस लो जी, last entry, बेटा कहता है salary paid and salary due amount दी है pay की 40,000 और due की 10,000, बस बेटा बाबो, सारे खर्चे debit होते हैं, ठीक है न, nominal account का rule बोलता है debit all the expenses and losses तो salary pay करी है बेटा, debit कर दो, salary account debit question ने क्या करा, मुझे credit में 2 figure essay करके दिखाई 2 filling the blanks दिखाई, बेटा 2 करके, that means question मुझसे चाता है कि मैं क्या करू, combine entry, बेटा जब आपने salary pay की होगी तो cash गया होगा 40,000 रुपे, लेकिन प्यारे बच्चों कहता है 10,000 की due भी है salary, बेटा salary due मतलब salary outstanding, outstanding is a liability और liability बेटा, हमेशा credit होती है तो मेरे प्यारे बच्चों मैं क्या करू, लिख दो बेटा to salary outstanding salary, sorry to outstanding salary account कितनी amount बेटा, 10,000 रुपे मेरे प्यारे बच्चों तो salary का total क्या होगा, 50,000 रुपे तो बेटा, ये question ने जबरदस्ती मुझसे combo entry करा I care, although मैं जानता हूँ बेटा, इसलिए हमें कोई problem आएगी नी हमने combined entry बहुत सारी कर ली है तो बेटा, ये हमारा illustration number 29, बिल्कुल finish it is a kind of revision for us लो बेटा, illustration number 30, last illustration of the book oh sorry, last illustration of the journal entry तो बेटा, इसके बाद हम revision start करेंगे बेटा, बोलता है, rectify the following entry assuming that the narration in each case is correct बेटा, एक journal entry दी हुई है, हमारे को नीचे narration दी हुई है कहता है, correct journal entry करके दो और मान कर चलो बेटा, कि आपको जो narration दी है, वो बिल्कुल ठीक दी है मेरे ब्यारे बच्चों, मैं तो इनके journal entry देखने में इंट्रस्टेड ही नी हूँ मैं सब narration पढ़ूँगा और question कर दूँगा मेरे ख्याल, वो ज़्यादा सान है बेटा, गलत देखने से कहता है, machinery purchase करी and the payment for its carriage बाबू, और मेरे को journal entry का देता है, purchase debit carriage debit to cash और 40,000, 2,000 और 42,000 रुपे बेटा, machinery purchase करी और उसकी carriage दी, बेटा, जब तक machinery put to use नहीं होई, तब तक कि सारे खर्चे machine है, तो इसने entry का गलत करी, purchase debit करा, उपर से carriage debit कर दिया मेरे ब्यारे बच्चों, purchase word आता है, वो goods के लिए आता है, यहाँ पर machinery खरी दिया, machinery का नाम आएगा carriage अलग से नहीं आएगा, बेटा, जब तक machinery put to use नहीं होई, तब तक कि सारे खर्चे machine ही है, तो बेटा, होगा क्या, machinery debit होगी, to cash 42,000, खतम का नहीं, लो जी बेटा, अगली journal entry, बेटा, कुछ पुराना फरनीचर बेचा, कुछ पुराने फरनीचर बेचे हो जाएगा, आगे बढ़ो, amount received from Rakesh, which were written off as Baghdad last year, बेटा, Rakesh की आज दिमाग में पता नहीं कहां से इमानदारी आगी बेटा, और क्या कर रहा है, पिछले साल हमने इसको bad debt कर दिया, ता आज फिर भी पैसे दे गया यह, चलो जी बेटा, आगे बढ़ते हैं, goods costing 2000, given away as charity, बेटा, charity में दान में आपने goods दे दी हैं, बेटा, हो जाएगा entry, and payment of income tax, तो मेरे प्यारे बच्चो, question again, बहुत simple है, rectify entry मुझे pass कर रही है, मैं अभी कर देता हूँ, rectification in card, लो जी प्यारे बच्चो, इसी format में कर देता हूँ, बेटा, narration मैं फिर से नहीं लिखने वाला, क्योंकि book ने narration दी होई हैं, आप लेकिन ऐसा कुछ नहीं करेंगे, paper में फिर narration लिखकर आएंगे, अगर ऐसा question भी आया तो, ठीक है ना, मैं time बचाने के लिए narration छोड़ रहा हूँ, बेटा sorry, date भी दी होई है, बेटा मुझे 2017, April 3rd लो जी, बेटा, कहता है machinery पर chase करी, और payment dues की carriage की, बेटा, कहता है 40,000 की machine है, और 2,000 रुपे carriage का खर्चा है, तो बेटा, मेरे लिए तो machine ही 42,000 की है जब तक asset put to use नहीं हो जाती, तब तक कि सारे खर्चे asset है, चाहे वो machinery की cost है, चाहे वो carriage की cost है, बेटा मेरे लिए तो 42,000 की machine है तो मेरे प्यारे बच्चों क्या करूँ machine account debit, machinery account debit to cash to cash account, मैं narration नहीं लिख रहा हूँ, बेटा, question ने दी हुई है बहुत अच्छे से, लो प्यारे बच्चे पहली journal entry, finish बढ़ो आगे बढ़ो, question बोलता है goods purchase for 25,000 carriage paid 200 बेटा, कहता है, 25,000 के goods purchase करें, 200 की carriage दी मेरे प्यारे बच्चों, आपको बहुत अच्छे से याद होना चाहिए, कि goods के carriage पे किया गया, कोई भी खर्चा goods में नहीं जोड़ता, ये जो concept है ना, carriage का, बढ़ो, ये सिर्फ asset के उपर लगता है, जब तक asset put to use नहीं हो जाती, तब तक के सारे खर्चे asset है, लेकिन ये बात goods पर नहीं लगती, कहता है आपने 25,000 का goods करीदा मेरे प्यारे बच्चों, purchase account debit, purchase account debit करी होगी 25,000 से, कहता है 200 की carriage दी, मेरे प्यारे के goods खरीदे है, 200 का carriage का खच्चा दिया, तो total cash मेरी जेव से जो गया, वो है 25,200 रुपे, narration मैं नहीं लिख रहा हूँ बेटा, बढ़ो आगे, ये transaction April 5 की थी, बढ़ो आगे जी, बाबू, April 10 की transaction, narration sale of old newspaper 1200 sorry, old chair for 1200 and old newspaper for 200 बेटा, मैंने कुछ chair बेची है पुरानी और कुछ newspaper बेचे है दोनों बेचने से, मेरे प्यारे बच्चों मेरे पास cash आएगा, cash account, debit chair बेची है, बेटा, या तो लिखना credit side में, chair, asset चली जाएगी asset आती है, debit और जाती है, बेटा, credit, debit what comes in, credit what goes out जो जा रहा है, बेटा, credit कर दो बेटा, chair जा रही है, या तो word use करो chair, वैसे बेटा, correct word is furniture, तो बेटा, मेरे पास से furniture जा रहा है, मैंने furniture को credit कर दिया, और बेटा, newspaper बेचराओ, रदी बेचराओ, income realize हो रही है तो बेटा, हर income credit होती है newspaper लिखना चाहो, वो भी लिख सकते हो, लेकिन correct word is mislaneous income लो प्यारे बच्चो, फर रीचर बेचा 1200 का, दो सो की बेटा कुछ mislaneous income है, तो total पैसे आए 1400 रूपे मैं journal entry करने के बाद narration नहीं लिख रहा, बढ़ो आगे बेटा, कहता है बेटा amount received from rakesh which were written off as bad debt last year, April 16 rakesh से कुछ पैसा मिला है बेटा, जो पिछली बार bad debt कर दिया था, आपने 3500, मेरे ब्यारे बच्चो rakesh को पता नहीं कहां से इमानदा रही आई, और आज cash लीकर आगया, cash जब भी आता है, बेटा debit होता है cash account debit big, मेरे ब्यारे बच्चो rakesh का नाम मत लिखना, इन्होंने लिखा वा है rakesh का नाम, हम नहीं लिखेंगे बेटा, जब आपने bad debt किया होगा तो क्या history रही होगी, आपने सबसे पहले rakesh को उधार पर समान बेचा होगा, तो आपने entry करियोगी rakesh to sales rakesh को debtor बनाया होगा, आपने समान बेचा होगा फिर बेटा, जब दिन rakesh ने पैसे देने से मना किया होगा, आपने rakesh को book से खतम कर दिया होगा कि rakesh पैसे नहीं दे रहा जितना debit किया, उतना ही credit कर दो आपने 3500 रुपे का समान बेचा था बेटा और 3500 रुपे कर से rakesh को बेटा, book से खतम कर दिया था, debit किसको किया था बेटा, bad debt account को debit कर रहा था मान लिया था कि ये पैसे कभी नहीं आएंगे बेटा, आज rakesh के दिमाग में इमानदारी आगई, ये काम तो पिछले साल हो चुका है बेटा, पिछले साल है आप उसको write-off कर चुके हो बेटा, as bad debt लेकिन बोलता है आज rakesh के दिमाग में इमानदारी आगई, पता नहीं कहा से 3500 देने आगई, मेरे बच्चों cash आ रहा है, cash को debit कर दो और इसका नाम हम लिखते हैं बेटा, अब मेरे लिए तो ये एक income है, क्योंकि मैं तो मान चुका था कि राकेश कभी पैसे नहीं देगा, जितना debit था मैंने उतना ही credit करके, इसको book से खतम कर रखा था तो बेटा, राकेश के दिमाग में इमानदारी आ गई, तो बेटा, मेरे लिए बेटा, दो हजार रुपे के गुड्स आपने दान में दे दिये और आपको पता है बेटा, दान एक खर्चा है बेटा और सारे खर्चे बेटा, debit होते हैं बाबू, nominal account क्या बोलता है? debit, all the expenses and losses सारे खर्चों को बेटा, debit कर दो तो मेरे प्यारे बच्चों, मैं charity को करूँगा debit और बेटा, जैसे ही goods दिये आपने तो बेटा, कहीं ना कहीं जेव से क्या होगा, goods से ले जाएंगे बेटा, goods आते हैं तो purchases debit होते हैं जाते हैं तो purchases credit हो जाती हैं बेटा charity account debit सारे खर्चे debit तो charity भी debit और बेटा, goods आते हैं तो purchases debit जा रहे हैं तो बेटा, मैं purchases को credit कर रहा हूँ April 19 amounted to rupees 2000 narration मैं नहीं लिख रहा हूँ book ने लिख्य हुई है बेटा चलो जी, आगे बढ़ो last transaction, April 25 income tax paid payment of income tax 12,000 रुपे मेरे प्यारे बच्चों, 12,000 रुपे का income tax दिया, income tax is a personal expenditure of a businessman drawings account debit to cash 12,000 रुपे बेटा, हमने बात पहले भी किया कि business तू अलग चीज है और businessman तू एक अलग चीज है business entity concept ने का है business तू एक अलग बात है और business man तू एक बिलकुल अलग बात है तो बेटा, business man जो income कमा रहा है उसके उपर वो income tax देता है तो बेटा, वो क्या कर रहा है, business से 12,000 रुपे निकाल के उसने दे दिये मेरे लिए तो it is equivalent to drawing क्योंकि ये personal expenditure है businessman का, उसको अपनी जेव से देना था तो प्यारे बच्चों, हमने क्या कर रहा drawings debit to cash और यहाँ पर सारे illustration खतम हो गए, आपके लिए homework है बेटा, question number 29 and question number 30, यह आपके लिए homework हो जाते हैं और अब मेरा start होता है, revision लो प्यारे बच्चों तो मैं क्या करूंगा, बेटा, मैंने लगबग लगबग जितनी journal entry कराई हैं आज सारी discuss करेंगे 10-15 case बना लेते हैं बेटा ठीक है न, आप तो जितनी journal entry करें a kind of revision for you बेटा लो जी, सबसे पहले बेटा मैं लिखता हूं concept number 1 सबसे पहले बेटा हमने journal entry किसकी करी, started our business started our business हो सकता है बेटा वो with cash हो हो सकता है बेटा with bank balance हो हो सकता है with building हो हो सकता है with shop हो हो सकता है बेटा with furniture हो हो सकता है बेटा with goods हो तो कुछ भी हो सकता है ये मेरा concept number 1 है बेटा बाबु जब भी आप business start करते हो जिस भी चीज से करते हो, सब को debit करते हो cash से किया है तो cash account debit होगा bank से किया है तो bank account debit होगा building से किया है तो बेटा building account debit होगा बाबू अगर आप ये note करना चाहोगे तो note भी कर सकते हो हम मैं सारा revision करा रहा हूँ जितना कुछ आज तक हमने पढ़ा है बेटा shop से किया है तो shop account debit होगा furniture से किया है तो बेटा furniture account debit होगा और goods से किया है तो बेटा purchase account debit होगा तो मेरे ब्यारे बच्चों मैं बिना format के जल्दी जल्दी revision करा रहा हूँ बेटा जो भी कुछ लाए हो आप business start करने के लिए हर वो चीज capital होती है तो बेटा credit हमेशा capital हो बाबू जो कुछ भी business start करने के लिए आप लाए हो बेटा वो सबका total capital होता है बेटा ठीक है ना और बेटा cash लाए हो bank balance लाए हो building लाए हो shop लाए हो furniture गुडशिया इसके लावा कुछ भी हो सकता है सब चीजों को debit कर दो और credit कर दो बेटा capital को ये है concept number one started a business with cash, with bank, with building, with shop, furniture, goods लो प्यारे बच्चों तो concept number one finish और क्या पढ़ा हमने concept number two हमने क्या पढ़ा बेटा बावू इसके बाद जो दूसरी सबसे famous transaction है वो है purchase of goods की purchase of goods for cash और on credit लो जी concept number two बेटा आपको कहीं बार कहता है goods खरीदा कहीं बार होता है नगत खरीदा और कहीं बार होता है मेरे प्यारे बच्चों क्या करते हैं हम ऐसे cases में purchases को हमेशा debit करते है बेटा purchases हमेशा debit होती है नगत खरीदा होता है तो बेटा cash credit हो जाता है cash आता है तो cash debit cash जाता है तो cash credit और बेटा अगर आपने उधार पर goods खरीदा हो तो बेटा हम क्या करते हैं Creditor का नाम लिग देते हैं मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर to creditor account क्योंकि मैंने कोई नाम नहीं लिया अगर मैंने उधार पर goods खरीदा होता किसी person से खरीदा होता तो बेटा हम क्या करते हैं उस person को credit कर देते हैं creditor बना देते हैं तो मेरे ब्यारे बच्चों ये था हमारा concept number two, same इसी पर based है बेटा concept number three, sale of goods for cash और on credit, बेटा जैसे आप goods purchase कर सकते हो cash, जैसे आप goods sale कर सकते हो बेटा वो भी cash, जैसे आप goods purchase कर सकते हो on credit, वैसे ही sale कर सकते हो on credit, मेरे ब्यारे बच्चों sales हमेशा credit होती है, तो आप ऐसे cases में क्या करते थे, sales को credit, अगर नगत बेचा है बेटा cash आएगा तो ऐसे cases में cash account हमेशा debit होता था, और बेटा उधार बेचा है तो बेटा debtor account debit होता था, जिस person को बेचा होता था, उस customer का नाम लिग देते थे, तो मेरे purchase return की आपने entry पड़ी थी, वो हो सकता है purchase return on cash हो बेटा, या हो सकता है बेटा on credit हो, मेरे ब्यारे बच्चों बात को समझने की कोशिस करो, जब goods business में आता है, तो आप purchases को debit करते हो, ठीक है ना, और जेव से cash चला जाता है, या जेव में उधार ही आ जाती है, कि बेटा creditor की payment करनी है, मेरे ब्यारे बच्चों, अगर आपने goods वापसी कर दी है, तो बाबु, purchase कही ना कहीं कम हो गई है आपकी, और कही ना कहीं बेटा जो cash देना है, वो भी कम हो जाएगा, या बेटा कहीं जो उधारी देनी है, वो भी कम हो जाएगी, तो purchase return क्या करती है, purchase के impact को बिलक अब debit किसको करें, बेटा cash पहले देना था, या दे चुके थे बेटा, cash दे चुके थे, मालो ये 12,000 की पर chases करी थी, 12,000 रुपे नगत दे आए थे बेटा, आज जब goods वापिस करके आओगे बेटा, तो कुछ ना कुछ पैसे वापिस मिलेंगे, तो बेटा पैसा business में आए पी नाम सोच लो, मुहन, राम, शाम, जो मर्जी सोच लो, ठीक है जी, बेटा, उसके बाद हम बात करते हैं, concept number 5 की, बेटा, कही ना कहीं बात कर रहा हूँ, अब मैं sales return की, और sales return बेटा, on cash भी हो सकता है बेटा, और on credit भी हो सकता है, again, बेटा, similar to purchase return, जब बेटा, मैं business में sale करता हूँ, goods तो sale को मैं credit करता हूँ, जब बेटा, मेरे पास goods वापिस आएंगे, sale return होगी बेटा, तो क्या होगा बाबू, कहीं ना कहीं sale का impact कम करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं बेटा cash वापिस करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं बेटा debtor कम हो चाहेंगे, तो बाबू, इस entry के बिलकुल opposite impact, sales हमेशा credit होती है, और sale return हमेशा debit, तो sale return account debit, बाबू, cash का क्या होगा, business में आता है, तो बेटा debit होता है, जब वापसी कर गया कोई समान, तो मुझे cash उसको वापिस करना पड़ेगा, और अगर उधार खरीद कर गया था, तो बेटा, अब मैं debtor को book में कम कर करी, मैंने purchase return की बात करी, मैंने sale return की बात करी, पांच concept हो गए, चलो जी, बढ़ते चलो आके, लो बेटा, concept number 6, purchase an asset for cash or on credit, बेटा, कोई asset खरीदी है, आपने चाही cash खरीदी है, चाही credit, मेरे ब्यारे बच्चो, नियम क्या कहता है, नियम कहता है, real account का, asset के उपर नियम लगता है, real account का, जो कहता है, debit what comes in, जो आ रहा है, बेटा, debit कर दो, land खरीदी है, बेटा, land debit कर दो, आपको लगता है, आपने furniture खरीदा है, बेटा, furniture debit कर दो, मेरे ब्यारे बच्चो, आपको लगता है, आपने कोई और asset खरीदी है, plant debit कर दो, आपको लगता है, बेटा, आपने horse खरीदा है, livestock debit कर दो, मेरे ब्यारे बच्चो, कोई भी asset हो सकती है, कोई भी asset, shop building, जो भी asset हो, बेटा, जो भी खरीदी है, debit कर दो debit what comes in और बेटा जो जा रहा है वो बेटा credit कर दो या बेटा और उन check भी लिख लो buy check sorry लो मेरे प्यारे बच्चो ऐसा हो सकता है आपने नगत खरीदी हो नगत खरीदी हो तो बेटा cash account credit हो जाएगा जेव से cash चला जाएगा बेटा आगर check से खरीदी हो तो bank balance कम हो जाएगा और मेरे प्यारे बच्चो अगर आपको लगता हो कि आपने उधार खरीदी है तो कहीं ना कहीं बेटा बुक्स में creditor आ जाएगे तो बेटा यह होती है asset खरीदने की entry लो प्यारे बच्चो ऐसे ही concept बेचने की entry concept नमबर 7 sale of an asset for cash credit या बेटा बाइचेक मेरे प्यारे बच्चो बात को बहुत अराम से समझने की कोशिस करो asset हो सकता है आपने नगद बेची ऐसा हो सकता है उधार पर बेची और ऐसा हो सकता है बेटा चेक से बेची जब भी asset बेचते हो बेटा rule लगता है real account का debit what counts and credit what goes out जो जा रहा है बेटा credit कर दो तो asset जा रही है अब्यास थी बात है बेटा कोई भी asset जा रही हो तो बेटा credit कर दो asset का ना to asset account और बेटा बिकने से अगर cash आ रहा हो तो cash debit होगा, check आ रहा हो तो bank debit होगा और बेटा उधार आ रहा हो तो data debit हो जाएंगे तो मेरे प्यारे बच्चों cash debit या bank debit या to data sorry data debit to asset account तो यह बेटा asset खरीदने की और asset बेचने के entry चलो जी बढ़ते चलो बेटा revision तकड़ा होना ची यह आपका लो जी और बताओ जी और कौन-कौन सी entry सीखी है हमने, लो मेरे प्यारे बच्चों बात करता हूँ concept number 8 की बेटा expenses paid expenses paid by cash or by check बाबो सारे expenses पे एक ही नियम लगता है कि सारे expenses debit होते हैं, चाहे वो buy cash हो, चाहे वो buy check हो मेरे ब्यारे बच्चों, सारे expenses debit होते हैं, जिसका margin नाम ले लो, जिसका margin सारे expenses debit होते हैं जिसका भी मैं नाम ले लो, salary debit, rent debit, commission debit, stationary debit, caries debit debit, कोई भी expense हो, बेटा हमेशा debit होता है, और बेटा अगर आपने नगत पे किया है तो बेटा, जेब से cash जा रहा है, cash जब भी जाएगा credit, आएगा जब भी तब भी debit, बेटा और अगर check से पे किया है, तो bank account को credit करना पड़ेगा, तो यह है मेरा analysis बेटा, expenses paid by cash और buy check, concept number 9 income received by cash या buy check मेरे प्यारे बच्चों, income receive करी, आपने चाहे cash से receive करी, चाहे check से receive करी, बेटा एक बात समझो, जब भी income receive होगी, चाहे cash आया, चाहे check का है, cash जब भी आता है बेटा, debit होता है, और check जब भी आता है, बेटा, bank account को debit करना पड़ता है, ठीक है जी बेटा और income, income हमेशा credit होती है, nominal account का rule कहता है, बेटा, debit all the expenses and losses and credit all the income and gain तो मेरे प्यारे बच्चों, हम क्या करेंगे, income को credit कर देंगे, cash और bank account debit to income income, बेटा, कोई भी हो सकती है, कोई भी, discount receive होई आपको, तो भी income है commission receive होई आपको, तो भी income है, कोई भी income हो, बेटा हमेशा credit होती है, तो यह है बेटा concept 1 to 9 की मैं बात कर चुका हूँ, एक और बात करते हैं, बेटा, concept number 10, आपको बता देता हूँ, 30 से 40 concept मैं आपको बताने वाला हूँ, ऐसे ही करके, लो जी बात करता हूँ बेटा, concept number 10 की, मेरे ब्यारे बच्चों बहुत अराम से सीच को समझने की कोशिश करना, कहीं बार आपको कहता है, आपने drawings कर ली, ठीक है ना, drawings कह दे, private expenses कह देता है आपको, या आपको personal expenses कह देता है, या आपको income tax कह देता है, या आपको live insurance कह देता है, पता नी, क्या-क्या-क्या कह देता है, मेरे प्यारे बच्चों आपको कह देता है, live insurance premium दिया, proprietor का, मैंने LIP लिख दिया, लो, पूरा ही लिख देता हूं, या आप confused ना हो, लाइव insurance premium, तो बेटा, ये सब आपको बोल सकता है, ठीक है जी, बोल सकता है, बेटा drawings करी है, मैंने, ठीक है ना, मेरे लिए तो ये सब drawings है, बेटा drawings की है, मैंने, drawings हमेशा capital के impact को कम करती है बेटा, capital हमेशा credit होती है, बेटा, और अगर drawings capital को कम करती है, तो side बदल दो capital की, यानि कि बेटा, debit debit कर दो debit में नाम आता है drawings drawings account debit मेरे प्यारे बच्चो किसको credit करो या तो business से cash चला गया होगा बेटा अगर आपने नगट drawings की होगी अगर बेटा चेक से की होगी तो मेरे प्यारे बच्चो क्या हुआ होगा कही ना कहीं bank balance कम हो जाएगा और अगर आपने goods निकाले होंगे बेट कम हो जाएगे तो बेटा drawings account हमेशा debit होता है और बाबु नगत करी है तो cash गया होगा चेक से करी है तो bank balance गया होगा और मेरे प्यारे बच्चो अगर आपको लगता है कि आपने goods निकाले हैं तो purchases को credit टरना पड़ेगा concept number 11 discount बेटा मैंने discount पे बहुत बड़ी चर्चा की थी और याद करा देता हूँ, discount ना बेटा दो तरीके की होती है एक trade discount जो बेटा आपको goods quantity में खरीदने पर बिलती है और एक प्यारे बच्चो discount होती है cash discount जो आपको immediate payment करने पर या immediate payment receive होने पर या बेटा prompt payment पर मिलती है और receive होती है तो बेटा cash discount immediate या prompt payment पर मिलती है प्यारे बच्चो और trade discount quantity की वज़ा से मिलती है trade discount is recorded nowhere यानि की not recorded trade discount कभी books में record नहीं होती बेटा इसका purpose सिर्फ calculation है और सिर्फ calculation है जबकि बेटा cash discount को हम record करते हैं books of account में recorded in books of accounts recorded in books of accounts मेरे प्यारे बच्चो हम इसको कहीं ना कहीं record करते हैं तो बेटा ये थी मेरी चर्चा trade discount और cash discount पर बवू trade discount और cash discount से related मैं आगले concepts की बात next class में करूँगा और अभी मैंने 11 concepts तक पोचाऊं बेटा 40 के असपास हो सकते हैं ये तो प्यारे बच्चो आज इतना ही रखते हैं next class में मिलेंगे बाई बाई